नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। 2024 Lok Sabha चुनाव का आया ताजा सर्वे। सर्वे के मुताबिक तीसरी बार भी मोदी सरकार कई राज्यों में BJP कर रही clean sweep, Congress का सूपड़ा साफ। वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने Lok Sabha में पेश किया श्वेत पत्र। upa सरकार के आर्थिक कुप्रबंधन पर श्वेत पत्र पर विस्तार से चर्चा, BJP ने Congress को घेरा। मोदी सरकार के श्वेत पत्र के जवाब में Congress ने जारी किया black paper. Kharge ने गिनाई मोदी सरकार की नाकामियां। pm modi बोले, ये काले टीके जैसा ताकि विकास को नजर ना लगे। Hemant soren के घर मिली BMW का निकला Congress के Dheeraj Sahu से कनेक्शन। 350 करोड़ कैश वाले सांसद Dheeraj Sahu को ED ने भेजा समन। Rahul Gandhi ने pm modi पर लगाया अपनी जाति छुपाने का आरोप, कहा OBC में पैदा नहीं हुए थे pm modi. राहुल के बयान पर फिर एक्शन की मांग की। आज खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात तीसरी बार मोदी सरकार की। Lok Sabha चुनाव में अब कुछ ही समय बाकी है। एक और BJP 400 का टारगेट सेट करके चुनावी रणनीति तैयार कर रही है, तो वहीं दूसरी ओर विपक्ष का गठबंधन हर दिन टूटता जा रहा है। चुनाव से पहले अब सर्वे भी सामने आने लगे हैं। देश की जनता के मिजाज को भांपने के लिए आज तक ने mood of the nation survey किया है। टाइम्स now Navbharat का भी सर्वे सामने आया, जिसके मुताबिक एनडीए का आंकड़ा 400 के करीब पहुंचता दिख रहा है। pm modi की भविष्यवाणी सही साबित हो रही है। एक बार फिर कई राज्यों में BJP clean sweep करती हुई दिखाई दे रही है, तो वहीं Congress पार्टी का सूपड़ा साफ भी नजर आ रहा है। जो सर्वे सामने आ रहे हैं, इस पे क्या भरोसा किया जाए?
देखिए, भरोसा तो मैं सर्वे पे करता नहीं, क्योंकि सर्वे हमेशा भारतीय जनता पार्टी की सीटें कम बताती है। 2014 में भारतीय जनता पार्टी को ये तमाम सर्वे वाले, तमाम टेलीविजन चैनल 160 से 180 सीटें दे रहे थे। इवन एग्जिट पोल में कोई भी 200 के पार भारतीय जनता पार्टी को सीटें नहीं दिया। ये तो सर्वे है, लेकिन रिजल्ट कितना आया? रिजल्ट में अकेले ही भारतीय जनता पार्टी 272 से ज्यादा लेकर के आ गई, 273।
2019 आया, यही सर्वे वाले कह रहे थे कि बेरोजगारी है, ये है, वो है, 50 तरह की चीजें। सो एनडीए जो है वो 250 को क्रॉस नहीं, सबसे ज्यादा किसी ने जो दिया वो 250। एग्जिट पोल में भी ऐसा था। और rahul gandhi तो कुछ लोगों ने ऐसा उनको ये दे दिया था, दिलासा दिला दिया था कि मोदी सरकार गई, Congress पार्टी की सरकार आ रही है। अब इस बार ये 370, 377 के आसपास का आंकड़ा सर्वे दे रहा है, तो रिजल्ट तो और भी खतरनाक आने वाला है। हाहाकार मचा हुआ है, हाहाकार मचा हुआ है वो इसलिए क्योंकि अगर ये तमाम सर्वे सिर्फ एक नहीं, ये तीसरा चौथा सर्वे एक डायरेक्शन, एक इसको कह सकते हैं कि एक कंक्लूजन बता रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसी भी हालत में बनने वाली है, क्योंकि लोग बात 272 की भूल गए। मोदी सरकार को वापस आने के लिए 273 सीटें चाहिए बस। चर्चा क्या हो रही है कि 400 आएगा या नहीं आएगा। इसका मतलब है कि ये इन सर्वों की वजह से, ये जो तमाम जो सर्वे हो रहे हैं उस वजह से अभी कई सारे पॉलिटिकल अलाइनमेंट होंगे, कई सारे लोग ये लूजर्स के ग्रुप से भाग के विनर की तरफ पलटी मारेंगे। अभी बहुत खेल होना बाकी है।
जी, तो 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर हुए सर्वे में BJP की बम्पर जीत होती नजर आ रही है। तो वहीं आज मोदी सरकार की तरफ से Lok Sabha में श्वेत पत्र पेश कर दिया गया है। एनडीए सरकार की तरफ से वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने श्वेत पत्र पेश किया। सरकार ये श्वेत पत्र upa सरकार के दौरान आर्थिक कुप्रबंधन के खिलाफ लेकर आई है। श्वेत पत्र के माध्यम से भारत की आर्थिक बदहाली और अर्थव्यवस्था पर इसके नकारात्मक प्रभावों के बारे में विस्तार से बताया गया है। वहीं इसमें उस समय उठाए जा सकने वाले सकारात्मक कदमों के असर के बारे में भी बात की गई है। Nirmala Sitharaman ने आज Lok Sabha में श्वेत पत्र पेश किया, आंकड़े भी बताए गए हैं। इसके जवाब में Congress पार्टी कुछ बोल पाएगी क्या?
देखिए, ये श्वेत पत्र हर 10 साल में आना चाहिए और ये एक सरकार के ऊपर ऑब्लिगेशन डालना चाहिए। इस देश में कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। देश को लूट लो, बर्बाद कर दो, घोटाला करो, लुटवा दो खजाने को और उसके बाद अपनी राजनीति चमकाते रहो। इसका लेखा जोखा तो होना चाहिए।
ये अच्छी पहल है सरकार की तरफ से। सरकार न सिर्फ upa सरकार के कामकाज का एक डाटा पेश करेगी, बल्कि अपने शासनकाल में भी इन्होंने क्या-क्या किया उसका भी डाटा वो देगी, अपना कंक्लूजन निकालेगी। डाटा तो वही होगा, कंक्लूजन आप, हम, इकोनॉमिस्ट, पत्रकार, विश्लेषक, ये तमाम लोग अपने हिसाब से निकाल सकते हैं, लेकिन देश की जनता को ये एग्जैक्टली मालूम होना चाहिए कि उस वक्त क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या पॉलिसी बनाई गई, क्या उसमें कमी रह गई। ट्रांसपेरेंसी आती है इस तरह के सिस्टम से। और जब ये श्वेत पत्र आ रहा है तो इसमें कोई रॉकेट साइंस की बात नहीं है। upa की सरकार पूरे समस्त मॉडर्न टाइम्स में दुनिया में जितनी भी सरकारें हैं उसमें सबसे भ्रष्ट सरकार के रूप में यह सोनिया गांधी मनमोहन सिंह की upa सरकार है। 20 लाख करोड़ रुपए का घोटाला आप चट कर गए, चोरी कर लिया इतना, इतने घोटाले पे घोटाला। आपने जिस तरह का एक इकोनॉमिक सरकार चलाने का, एक अर्थव्यवस्था चलाने का एक मॉडल आपने दिया, वो लूट तंत्र से वो चिन्हित होता है। भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया उसको लेकर के भी आपको सामने वो सारे आंकड़े आएंगे, उससे ये मालूम चलेगा कि कौन सरकार किस तरीके से देश की economy को चला रही थी।
जी, तो Nirmala Sitharaman ने Lok Sabha में white paper पेश किया, जिससे बौखलाकर white paper के पेश होने से पहले ही Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी सरकार के 10 साल के कार्यकाल पर black paper जारी किया। मोदी सरकार की कमियों को गिनाया गया। खड़गे ने कहा, BJP ने 10 साल में 411 विपक्षी विधायकों को अपनी तरफ मिलाया, वो डेमोक्रेसी खत्म कर रही है। Congress ने इसे 10 साल अन्याय काल नाम दिया। तो वहीं Congress के black paper पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद में निशाना साधा। पीएम ने कहा, सरकार ने पिछले 10 साल में काफी विकास किया, इसे किसी की नजर ना लग जाए, इसलिए Congress के black paper को मैं काला टीका मानता हूं। ये white paper versus black paper की लड़ाई क्या चुनावी एजेंडा बनने वाला है?
देखिए, चोर मचाए शोर। इनको मालूम है कि श्वेत पत्र में क्या आएगा, इन लोगों ने किस तरह से economy को मैनेज किया, उसकी सारी कली खुलने वाली है। ये अपने आप को बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट बताने वाले लोग किस तरीके से उनको एक्सपोज किया जाएगा वो श्वेत पत्र क्लियर कर देगा। तो आप क्या करेंगे? आप आ गए black paper लेकर के। भाई black paper लेकर के क्यों आ गए और उसमें आपने आंकड़े क्यों नहीं दिए? भाषणबाजी, ऐसी क्या नई जानकारी ने Congress पार्टी इस black paper के जरिए जारी किया जो पहले से ये लोग नहीं कहते आ रहे हैं? मुझे कोई बताए कैसी क्या नई जानकारी, क्या नया इंफॉर्मेशन है? ये तो रोज इस तरह की बातें करते हैं, 2019 में भी कर रहे थे। और रही बात 411 विधायकों को अपने साइड ले लिया। भाई 411 आप आए इधर क्यों? आपकी पकड़ आपके विधायकों के ऊपर नहीं है, विचारधारा इतनी वीक है, संगठन इतना लुंजपुंज है, नेताओं के प्रति विश्वास नहीं है, इसलिए तो आपके विधायक इससे इधर से जंप करके उधर आ रहे हैं। तो आप तो अपनी कलई, अपना वीकनेस खुद ही दुनिया के सामने रख दे रहे हो। भाई कोई बिकने को तैयार है उसे ही तो कोई खरीदेगा। भाई ऐसे लोगों को, इस तरह के 411 महानुभावों को क्यों टिकट दिया? टिकट दिया, पैसे लेकर के दिया, किस वजह से दिया? उनके कमिटमेंट को आपने तौला क्यों नहीं? तो ये अपनी ही वीकनेस दुनिया के सामने लेकर के आ रहे हैं। ये विक्टिम कार्ड खेलने से Congress पार्टी को कोई सिंपैथी नहीं मिलने वाली।
जी चलिए अब बात अगली खबर की। jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। ED की छापेमारी के दौरान जब्त की गई BMW कार को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। जानकारी के मुताबिक इस BMW कार का कनेक्शन Congress नेता dheeraj shahu के साथ सामने आया है। ये वही dheeraj shahu हैं जिनके घर से नोटों का पहाड़ मिला था। 350 करोड़ कैश बरामद किए गए थे। ED ने अपनी जांच में पाया कि जब्त BMW कार hemant soren की नहीं है। इसका संबंध राज्यसभा सांसद dheeraj shahu से है। कार का रजिस्ट्रेशन राज्यसभा सांसद dheeraj shahu के मानेसर स्थित घर के पते पर है और अब इसे लेकर ED ने Congress सांसद dheeraj shahu को समन कर दिया है। क्या कुछ है BMW का राज?
देखिए, इसे कहते हैं चोर चोर मोसरे भाई। बताइए rahul gandhi को कितना बुरा लग रहा होगा कि BMW कार जो है तुमने hemant soren को दे दिया, हमें क्यों नहीं दिया? यही है असलियत। Congress पार्टी का राज्यसभा का सांसद जिसे सोनिया गांधी, rahul gandhi ने तीन तीन बार बना करके भेजा, वो BMW कार दे रहा है। घूसी है ना ये। ये किस तरीके से आज इन तमाम लोगों का मुंह काला हुआ है। ED परेशान कर रही है, साजिश रचा जा रहा है। बड़ा भाषण दे रहे थे hemant soren कि मेरे खिलाफ एक भी सबूत हाथ लग जाएगा तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा। छोड़ो अब राजनीति।
ये पाप के पैसे की कार के ऊपर तुम अय्याशी कर रहे थे, अब त्याग पत्र दो राजनीति से, क्योंकि पेमेंट का भी डिटेल आ गया। भाषण देना बड़ा आसान है। और कहां है वो दलाल पत्रकारों का वो पूरा गैंग, ये रवीश कुमार, ये अंजुम, ये वाजपेयी और पता नहीं कौन कौन hemant soren को लेकर के छाती पीट रहे थे कि मुख्यमंत्री को अंदर डाला जा रहा है, केजरीवाल को अंदर डाला जाएगा। अब इसके ऊपर क्या बताओगे कि भाई ये जो नोटों का पहाड़, पाप की कमाई, उसकी वो कार खरीद के दे रहा है। तो ये दूध का दूध पानी का पानी हो गया। अब hemant soren, जैसे मैंने कहा था कि अगर जुबान का आदमी ये पक्का है तो आज इसको इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि इसके तो सबूत आ गए। तो अब छोड़ दीजिए राजनीति, भाषण दे दिया आपने। अब देखिए, ये तो इसको कहते हैं हिट विकेट हो जाना। क्रिकेट में आप जो है बॉल मारने के लिए जाते हैं, बॉल लगता नहीं है और बैट जो है सीधे विकेट में जाकर के लगता। तो आज hemant soren जो है हिट विकेट हो गए। ये BMW बहुत महंगा पड़ने वाला है, अभी नहीं, Lok Sabha के चुनाव में भी, और ये BMW बड़ा महंगा पड़ेगा जब कैंपेन इसको लेकर के किया जाएगा विधानसभा के चुनाव में।
जी, आज की आखिरी खबर में बात rahul gandhi के pm modi पर दिए गए बयान की। rahul gandhi ने ओडिशा में pm modi की जाति को लेकर निशाना साधा है। rahul gandhi ने कहा कि pm modi अन्य पिछड़ा वर्ग यानी OBC समुदाय से नहीं है। उनका जन्म गुजरात में तेली जाति में हुआ था, जो उस समय एक जनरल कास्ट थी। इतना ही नहीं, rahul gandhi ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इस बयान का वीडियो पोस्ट कर लिखा, सच सुनो, नरेंद्र मोदी जन्म से OBC नहीं है, उन्हें OBC गुजरात की भाजपा सरकार ने बनाया है। वो कभी पिछड़ों के हक और हिस्सेदारी के साथ न्याय नहीं कर सकते। नरेंद्र मोदी जातिगत गिनती नहीं करने वाले, जातिगत गिनती Congress ही करके दिखाएगी। ये क्या कह रहे हैं rahul gandhi?
देखिए, जब आदमी जो है, जो चीज तुम्हारे बस में नहीं है, कैपेसिटी में नहीं है, वो काम करना नहीं चाहिए। इनके ऊपर फिर से एक बार केस करना चाहिए। आपने क्या कहा, बाद में आप बदलते हो बात को। आपने कहा मोदी ने खुद को OBC कैटेगरी में डाल दिया। ये गुजरात के तेली जाति में पैदा हुए, जो जनरल कास्ट हुआ करता था, जब ये मुख्यमंत्री बने तो इन्होंने खुद को OBC बना लिया। अब इस व्यक्ति के जनरल नॉलेज का टेस्ट जो है करना चाहिए। उसको मालूम भी है सवर्ण कौन-कौन सी जातियां होती हैं। अब ये 50 प्लस का अधेड़ उम्र का व्यक्ति अब ये बहाना नहीं बना सकता कि हमें अभी समाज के बारे में सीख रहा हूं, समाज के बारे में सीख रहा हूं। तेली जाति बंगाल में OBC, बिहार में OBC, jharkhand में OBC, उत्तर, उत्तर प्रदेश में OBC, मध्य प्रदेश में OBC, छत्तीसगढ़ में OBC, पूरी दुनिया में OBC है तेली जात। और तुम कह रहे हो कि भाई इन्होंने बना दिया, वो कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, सवर्ण जाति में आता है क्या तेली? यही तो तुम्हारी राजनीति और समाज के ऊपर पकड़ है, यही तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग है। ऐसे नहीं कहा जाता कि ये पप्पू है, ये पप्पू ही रहेगा। और कम से कम किसी से पूछ लिया होता। तेली गुजरात में OBC के लिस्ट में जाए, इसका फैसला 1993 में हुआ। सन 2000 में बाकायदा इसको नोटिफाई किया गया, ठीक। और प्रधानमंत्री मोदी कब बने मुख्यमंत्री बिहार, अ, गुजरात के? वो बने 2002 में। तो ना टेक्निकली और ना ही जो उसका क्रोनोलॉजी है कि किस तरीके से वो लिस्ट में आया, वो दोनों ही चीज में ये गलत हैं। अब आप दुनिया में भोंपू बजाते रहो, भोंपू बजाते रहो अपना, ये यात्रा फात्रा करते रहो, और जहां जाना वो यही कहना कि तेली OBC नहीं है, तेली OBC नहीं है, यही जपना ये Congress पार्टी को खत्म करके रहेगा। ये अपनी फ्रस्ट्रेशन को, अपनी मूर्खता को जिस तरीके से डेमोन्स्ट्रेट करता है और जिस तरह के Congress के दलाल गैंग इसकी आरती उतारते हैं, यही Congress पार्टी की सबसे बड़ी मुसीबत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरें और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।